हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल नेहाज आरिवेदिक टिप्स फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ सौंफ खाने के अद्बुत फायदे के बारे में जिसके बारे में जानकर आप बिल्कुल ही हैरान हो जाएंगे कि एक सौंफ की इतनी सारे बेनफिट्स कैसे हो सकते हैं तो फ्रेंड्स सौंफ के बारे में आप सभी जानते हैं लेकिन सौंफ में इतने सारे और सधिये गुण होते हैं जो कि आपके सहत के लिए काफी फायदे मंद होता है तो इस वीडियो में पूरे डीटेल से आपको बताने वाली हूँ कि सौंफ खाने से क्या क्या आपको प्रयोग करना चाहिए और किस तरीके से प्रयोग करने से आपको कीन बीमारी से चुटकारा मिल सकता है सब कुछ दिटियर से बताओंगी इसके पहले आप से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो थोड़ी यूशफुल लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक प्रशाए है और शूम का परियोग ईतर लोग मूह की बदू को दूर करने के लिए मौत रेशनल की रुप मेंदों करते हैं छे प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि सॉंफ जो है हमारे सिहत के लिए बहुत ही ज्यादा फायदे मंद होता है सिर्फ सेहत के लिए नहीं हमारे इसकीन के लिए बालों के लिए भी बहुत ही ज्यादा फायदे मंद होता है क्योंकि सॉंफ में बहुत सारे पोसक्तत्तों पाया जाते हैं जैसे कि विटामिन जात्तर लोगे उच्छ करते हैं वह कि आपकी मुह की बद्बु को दूर करने के लिए माउच फ्रेश्णर की रूप में या सांसों की दूर गंता को दूर करने के लिए संप का पर्योग जाद आजाता है जैसे कि अगर आपके मुह से बदबू आती है, सांसों से जूड़ी कोई समस्या है, सांसों की दूरगनता को दूर करने के लिए भी सौंप है बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, इसके लिए अगर आप मुह से बदबू आने की जो समस्या है उसको दूर करना चाहते हैं पाचन तंत्र को मजबूत पनाने के लिए पाचन सक्ती को एश्ट्रोंग करने के लिए स्वाम कपरे बहुत ही जादा किया जाता है अगर आप अपने पाचन संबंदी समस्यां से परिसान है या आपके पेट फूल जाता है हमेसा तो आप खाना खाने के बाद हमेसा जब भी है उसके बाद आप आधा या एक चमस स्वाम का परियोग जरू करें इससे आपका जो पाचन सकती है श्ट्रोंग होगा जल्दी से खाना पचेगा और आपको कब्द की समस्या भी नहीं होगी क्योंकि इसमें फाइवर भी काफी मात्रां पाया जाता है और इसका नेक्स्ट आखों की रॉश्णी बहुत तेज होने लगती है आखों से जुड़ी जो भी समस्या है खतम होने लगती है और दीरे-दीर अगर आप चैस्मे का प्रयोग कर रहे हैं तो दीरे-दीर आपका चैस्मा जो है आखों से उतर जाता है यह बहुत ही अच्छा नूसका है मिस्री और प्रियोग करना आपके आखों के लिएृ सब्सट्वर जिससे आपका जो बहुत ही呵 först आपके आपको काल कि पॉट आपको पर्यूग का और जब यह 80% पानी बॉल हो जाए 80% जब पानी बच चाहे तब इस सौंप को छान कर आपको चबा चबा कर खा लेना है और इस पानी को हलका जब गुरूना रहे तब भी लेना है और यह जो ड्रिंक है आनि कि सौंप के पानी का सेवन आपको सुबा में खाली पेटी करना है और इस पानी को पीने के 30 मिनट के बार ही आपको कुछ खाना है 30 मिनट तक कुछ नहीं खाना है अगर आप इस तरीके से सौंप के पानी का प्रयोग करेंगे तो इससे आपका वजन भी तेजी से कम होगा और आपका पाचन सक्ती भी श्रॉंग बनेगा पाचन से जूड़ी भी समस्या बिल्कुली ठीक रहेंगी क्योंकि आपको गय से समस्या उत्पन नहीं होगी और इस पाणी के पीने के वज़े से आपके बाल भी हेल दी रहते हैं और स्वास्त रहते हैं कि कोलेस्टोल लेबल को नियंतित करने में सौंप जो है काफी हेल्प करता है अगर आपक के दिल पे यानि के आपको हार्ट एटेक आने के चांद से ज्यादा बढ़ जाते हैं तो इसलिए को नहीं बढ़ने देना चाहिए नियंतित करने के लिए सौंप जो है बहुत ही जादा मदद करता है तो सेम इसी तरीके से आपको सौंप का प्रयोग करना है आप दीन में ख सहायक होता है इसके लिए आपको सौंप को भून लेना है और स्वाम को भून कर चाहें तो पाड़ा बना सकते हैं नहीं तो भूने वे साम को मिस्टी के साथ आप परेव की जिए इससे आपके खासी में बहुत ही जल्दी रहात मिलेगी क्योंकि खासी की समस्या से निजात दिलाने में या सांस से जूड़ कोई समस्या हो खासने में आपको प्रॉब्लम होती है तो इस समस्या से आपको छुटकारा दिलाएगा अगर आप फूने वे सौम का प्रयों मिसरी के साथ करते हैं तो इसका नेक्ट में भीट है कि अगर आप अपने दिमाग को स्वास रखना चाहते हैं अदा सकती को बढ़ाना चाहते हैं तो आप सौम का प्रयों कीजिए क्योंकि सौम का प्रयों करने से आपका यादा सकती बहुत ही जल्दी होने लगता है आप कुछ भूलने की आदत है बहुत जली-जली भूल जाते हैं कोई भी चीज तो आप सौम का प्रयों की ये स्यम तरीके से करना हैenne आप मिस्री के साथ कर सकते हैं रात को फ़रे दूद के साथ कर सकते हैं EU सऺशार करना चाहीं क्योंकि उभ्याव करना चाहिए किहां का इनके एंगा सकती यह काफी किसी तरीके से आपको सौंप का परयोग करना ही है इससे आपको काफी फैदा मिलेगा और नींद की समस्या से भी परिसान है अनिद्रा की समस्या से परिसान है रात को आपको ज्यादा देर तक जगे राज आते हैं सोने की कोशिस करते हैं नींद आपको अच्छी तरीके से नह लेक्स फिल करेंगे कौमजोडी थकान की जो समस्या होती हो भी आपको दूर हो जाएगी अगर रात को सोने से पहले दूद के साथ अगर सौंप का परियोग करते हैं तो इसके अनाव प्रेंट्स इसका नेक्ट मेरिफिट है कि आपको आपके लीबर को मजबुत करने के लिए आपके लीबर को मजबुत बनाना चाहते है तो सौंप का परियोग लीबर को रहेखागे कर्स कर सकते हैं तो तुच्छा के लिए बहुत जादा फायदे मंद होता है सौंप अगर आपको रिंकल्स की समस्या है एंटी एजिंग की तरह काम करता है सौंप तो अगर आप सौंप का प्रियोग करते हैं तो इससे आपके चेहरे पर जो रिंकल्स जुरिया आती है जो एज ज़लने के को सोने से पहले एक गलस गरम पानी के साथ भी कीजिए इससे आपको काफी फैयता मिलेगा आपकी स्किन काफी यंग बनी रहेगी जिनका जुर्यों की जो समस्या यूग खतम हो जाएगी और चेहरे पहमेसा चमक बनी रहेगी तो आप इस तरीके से परेग कर सकते हैं अपने जिनके बाल ज्यादा ज़ड़ते हैं एर फॉल की समस्या है गुरोध तेजी से नहीं हो रही है उसको सॉम का परेग जरू करना चाहिए इस यह बहुत ही तेजी सोने लगते हैं बालों के ज़ड़ना रूख जाता है इसका भी परेगा आप रात को सोने से पहले एक चमच जहाए बालों की जरूद तेजी से होने लगेगी आपके बाल सिल्की बनेंगे चमकतार भी होंगे अगर आप इस तरीके से सोम का परेग करते हैं तो नहीं तो सुम के पानी का युट अगर आप करते हैं सुबध हाली पेट तो इससे भी आपको काफी फैयादा मिलेगा इस लिए अगा दैंटेश की जड़ी खांट करना चाहिए और कीम वीमारियों को दूर करने के लिए और अपने बीमारिया और बटा दिये I hope कि आपको अच्छे आगिया होगा तो प्रेंट अगर आपको वीडियो थोड़ी भी यूचफूल लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा जड़ा सेयर कीजिएगा और ऐसे ही और भी अच्छी अच्छी घरे लिए उसके और इंफर्मेटि वीडियोच पाने के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगण को प्रेस कर लिजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियोच का नोटिफिकेशन साबको मिलता रहा है तो मिलते हैं फ्रेंट्स अपने नेक्ट्र वीडियो में ऐसे इंफर्मेटि वी आपने वाल